अब हम देखेंगे कि टेबल के अंदर अगर हम कॉलम या रो इंसर्ट करना चाहें या डिलीट करना चाहें तो किस तरह कर सकते हैं। सबसे पहले आप क्लिक कीजिए वहाँ पर जहाँ पर आप रो या कॉलम इंसर्ट करना चाहते हैं और राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद इंसर्ट पर क्लिक कीजिए और insert columns to the left, insert columns to the right, insert rows above, insert rows below. अगर आप इंसर्ट रोज अबव करते हैं तो इसके ऊपर एक रो बनी हुई आ जाएगी। इसी तरह अगर आप इंसर्ट रोज बिलो करते हैं तो इसके नीचे रोज बनी हुई आ जाएंगी। अगर मैं कोई रो या कॉलम डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं उसको सिलेक्ट करूँगा पहले, या अगर मैं सिलेक्ट ना भी करूँ तो उसको डिलीट सेल्स यहाँ पर क्लिक करूँगा और शिफ्ट सेल्स अप कर दूँगा तो ये ख़त्म हो जाएगा यहाँ से। इसी तरह अगर मैं कोई कॉलम डिलीट करना चाहूँ, उसको सिलेक्ट करने के बाद delete cells, delete entire column कर सकता हूँ मैं, तो ये सारा कॉलम ख़त्म हो जाएगा।